मध्या पर्देश में तुम आदिवासियों पेशाब करवाऊगे और मणीपुर की आदिवासी महलाओं को नंगा प्रेड करके घुमाऊगे यह आदिवासियों को मंजूर नहीं है बेटी के सम्मान के साथ खिलवार करने वाले को पकड़ा नहीं जा रहा है और एक महला अदिवासियों को नंगा खरके घुमाया गया नरेंद्र मोधी की प्रहत्विक्ता हैं उन बेटी के लिए नहीं थी योगी ने तो कहा था गुंडे दिली उत्तर प्रे छोड़ चुके हैं तो हम यह कहना चाते हैं प्रहत्विक्ता हैं गौतम अदानी को बचाने की प्रहत् प्रश की बेटी को के सव को ठिकाने लगाने वालों के लिए सुवेदार की पतनी और एक यूती को नगन करके पर उनका नंगी प्रेट करने वालों के खिलाप नहीं है यह प्राथमिक्ता है आप देखिए नर्यंदर मोदी भूपेंदर रावा तो जूट बोल ला हूं तो ज प्रक्स को लान तो आप देख रहे हैं जनेत आवाज इस वक्त बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद है भूपेंदर रावत जी जिस तरीके से पांस राज्यों के चुनाव होने वाले हैं उसी को लेकर हम इनसे बात करेंगे इंडिया वर्सिस एंडिये चल रहा है इनका क्या कहना है उसी को लेकर हम बात करते हैं क्या कहेंगे सर इंडिया वर्सिस एंडिये चल रहा है वर्सिस इंडिया और इंडिये का जो चल रहा है उसमें तो बहुत मैं दावे के साथ कह सकता हूं चुनाव इंडिया और इंडिये का नहीं चल रहा है चुनाव इस समय का मद्या पर्दिश में कोई मुख्यमंत्र का चेहरा नहीं है च्छतिशगर में कोई मुख्यमंत्र का चेहरा नहीं है तिलंगाना में कोई मुख्यमंत्र का चेहरा नहीं है म्यूजोरम में कोई नरेंद्रमोदी पुरा भाजपा सरकार केंदर की सरकार और कमलात के बीच मुकाबला है 36 गड़ का मैं जिक्र करूँ तो भूपेस बगेल के साथ मैं मुकाल इसलिए और लेकिन दूसरी रोचक बात जो सवाल है मैं आप सब दर्शकों से केंचातों से सवाल दूसरे तरके से किया ये जो पूरा आभा मंडल था नरेंद्रमोदी का इसके तोते उड़ गए नरेंद्रमोदी के जो आदम कदनी मैं कहूंगा कि भीम काई जो बड़े बड़े होल्डिंग लगे वे थे मध्यापरदेश से वो सब उखार कर फेंग दिये गए हैं नरेंद्रमोदी एक जो डाक टिकट की तरह होता है इतने बड़े साइज में सिमट कर रह गए क्योंकि नरेंद्रमोदी को समझ आ गिया भाजपा को समझ आ गिया कि नरेंद्रमोदी के नाम पर बोटने पढ़ रहा है आप फैरान होंगे जान कर दर सकों मध्या पढ़ दिये इसकी एक सबह में दो हजार लोग मुश्किल नरेंद्र मोदी को सुनने के लिए आये हैं तो यह जो अभी आभा मंडल है इसका दूसरा देखे एक जो भीमकाई जो बड़े-बड़े और मोदी के वह सब सिंबटहायर क्या कारण है है कि आरे से तक को नारेंद्र मोदी को कोई फरक पढ़ने वाला है को इस देस में और दुनिया में अफ़ा फैलाने वाले संगी कि रहो को ऐसा लगता होगा कि साइद इनके मन में होगा कि देश के लोग मुर्ख हैं लेकिन आज के इस स्वसल मीडिया के दोर में बले तमाम टीवी अकबारों को गोधी मीडिया में तब्दिल कर दिया गया हो लेकिन आज की तारिक में लोग बच्चा-बच्चा जान चुका है नरेंदर नरेंदर मोदी की प्रात्रिताओं में मैं गिंती करा हूं एक दम्यंती मोदी इनकी भतीजी है अक्टुबर 2019 का मैं जिक्र कर रहा हूं दिल्ली में पर्स और मोबाइल चोरी होता है दम्यंती का तो 24 घंटे के अंदर दम्यंती का मोबाइल और पर्स बरामत हो जाता है और उसको जपटा मार वो पुरानी दिल्ली इस्टेशन से एक गुजराती भवने सिविल लाइन में महां जा रहे ही थे परिवार सही और वह बरामत हो जाता है क्योंकि दुनिया के विश्व गुरू के भती जी का मोबाइल और पर्स चोर पकड़ा जाता है लेकिन नरेंदर अमोधी के ही लोगसमाद छेत्र बनारस का मैं जिक्र कर रहा हूं बियेच्चू का वहां एक छात्रा का रात को और वहां पहले मैं बताऊं तमाम इनिवर्सिटी में पढ़ने वाले छात्र और छात्र है कि इर्दि जो चाई के इस्टाल होते हैं वहाँ पर चाई पीने जाते हैं एक सात्रा जो किशान परिवार की गरीब परिवार की बेटी बिस बहां पर बनारस हिंदु विश्व इध्याले में वह अपने मित्र के साथ चाई पीने के लिए गई वी थी तो नरेंदर मोधी के ही लोग सबाच्छेत्र में गन पॉइंट पर उस बच्ची के कपड़े उतार करके नगन करके क्या किया गया होगा आप सब भली भाती जानते हैं यह एक नौमबर देर रात का मामला है यह प्रात्मिक ताएं आप देखिए अभी तक उस बेटी को गन पॉइंट पर नग सकता हूं इनके तार भी जिस तरीके से एक कानून की छात्रा चिनमयानंद जिसे नगन हो करके वीडियो बनवारा था जिस तरीके से इनका एक और कुल्दीव शेंगर 17 साल की बच्ची के साथ में बलातकार किया था मुझे लगता है कि इनी के खासम खास कोई परिवार से ज रक्स जिन्होंने यह सब किया यह प्रात्मिक्ता है देखिए बेटी के सम्मान के साथ खिलवार करने वाले को पकड़ा नहीं जा रहा है हमारे देश की ओलंपिक पदक बिचेता बेटियां पहले जनवरी में 18 जनवरी से लेकर 21 जनवरी तक बैठी है फिर अप्रेल से लेक की प्रात्मिक्ता है उन बेटियों की असमता से खिलवार करने वाले को जेल भिजवाने की नहीं थी बीच्यू की बेटी के साथ मैं ऐसा करने वाले उसके असमता से खिलवार करने वालों को जेल भिजवाने की नहीं थी मनिपूर में मनिपूर का आपको बता दूं कारगिल युद्ध को जीचने वाले सुबेदार की पत्नी और एक युद्धी को और एक महला उठी किस तरह के से नंगा करके गुमाया गया नरंद्रमोदी की प्रहत्विकता है उन बेटियों के लिए नहीं थी अंने दुख जताया थो था उनके लिए मणीपुर के लिए बोला था न नरंद्रमोदी ने अब मुन्हें खोला बेटियों के बिस्यल में जब संध विधान वां के अंदर बिहार के मुक्य मंत्रेटि इसकुमार ने परिवार नियोजन या जन संक्याथ विड़ी को गलत तरी कैसे रखा? मैं यह मानता हूँ, वो महलाओं का अपमान की बात और सम्मान की बात नहीं है, लेकिन मामला है कि वह जिस तरीके से रखा गिया, वह तरीका ठीक नहीं था. इस पर महला आयोग ने भी नोटिस जारी कर दिया. उस महला आयोग ने नोटिस जारी नहीं किया BSU की उस बालिका को नगन करने वालों के खिलाब मनिपुर की महलाओं के मामले में उसने नहीं किया उसने क्या कहते हैं आपको हातरस की वो 17 साल की जो बेटी थी उसके मसले में नहीं किया लेकिन कहा कि भाई नोटिस जारी कर दिया तो देखना पड़ेगा महला और बाल भी का स्मर्ट्री अरे उसकी स्मर्टी वह वापस आ गई वो भूल गई थी मनीपूर के मसले पर भूल गई पहलवान बेटियों के मामले पर भूल गई बी अच्यू के मामले पर वो बेटी के म हमला है अदानी को बचानी का महुआ महित्रा सांसद है किस तरीके चे वाया सवाल पूचे जा रही है आप देर रात को किसको फोन करते हैं तो एक बात हो महुआ महित्रा ने किसको फोन किया इसके लिए भी एक जाज कमिटी बने और हमारे देश के अंदर हमारे देश दुश्मन देश चीन का 63 अरब अमेरिकी डॉलर चांग चुंग लिंग का लगा हुआ है नर्यंदर मोधी भूपे अंदर रावा तो जूट बोल ला हूँ तो जेल मेटल बो सरकारे तुमारी तो हम यह कहना चाहते हैं पराथ मिक्ता हैं हैं गौत तो ज्यादा किसानों के साहता तो भी नर्यंदर मोधी ने आहां नहीं किया मनिपूर में अभी आपके प्रिवार से भी हैं तो पराथ मिक्ता देखनी चाहिए हमारे देश का विदेश मंत्राले का परवक्ता कहिता है हम फिलिश्टीन के भी साथ है लेकिन नर्यंदर मोधी के मुझसे एक सब्द नहीं निकलता है नर्यंदर मोधी ने ये तो कहा बहुत बुरी बात है हमास ने जिस तरके से हमला किया हमले का तरीका गलत हो सकता है उसमें बच्छ लेकिन अभी कतले आम मचा रहा है कतले आम फ के पास 57 फिश्दी जमीन थी फिलिस्ट पूर्य उस भूभाग की वह 55 फिश्दी जमीन उन्हें पहले दे दी गई हर युद्ध में उन्हें जमीन ले ली और कई यह जो हमारे देश के गदर और अंग्रे जोग यार उनके साथ रहने वाले लोग फिलिस्टीन की लड़ाई को हरे भाई मैं आपको बताना चाहता हूँ 6 से 10 किलिमेटर चौड़ा और 45 किलिमेटर के करीब लंबा क्या है एक जेल है वे 20 लाख लोग रहते हैं वो इजराइल के इस सारे पर बहार निकलेंगे इजराइल के कहने पर अंदर जाएंगे जिनका आए दिन कतली आम होता है हम मुर्खों को क्या पता जिनके बाप दादा अंग्रेजों की गुलामी करते थे उनको क्या पता लेकिन हमारे जिन परिवारों ने हम जानते हैं कि द्देश की आजएदी के लिए हमें गांधी जी को मानने वाला हूं। लेकिन इसका ये कता ही मतलब नहीं है कि मैं चंदर्शेकर आजाद सेधी आजाम भगा सिंग अस्पा कुला खां हत्यार के बल पर देश की आजादी की जंग लड़ने वाले के खिलाफ हूँ तब मैं ये कहना चाहता हूँ कि हमारे देश में दुबिधा में है नरंद्रमोदी वो खड़े रहेंगे फिलिस्टीन के पक्ष में बोलेंगे नहीं इज्रैल के पक्ष में बोल दिये लेकिन भारास सरकार का फॉर्मल बयान है फिलिस्टीन के पक्ष में दो राष्टों के पक्ष में तब हम ये कहना चाहते हैं विदेश निती के मामले में कंफ्यूज अधानी को बचाने के लिए मोवा मोयत्र को फसाने के मामले में कंफ्यूज अगर देश के लिए खत्रा है तो दर्सन नंदानी को लेहो हीरा नंदानी के बैटे को देश के लिए खत्रा है तो तब हम कहना च भती जी के पर्स और मोबैल के लिए हैं लेकिन दम्यंत नरेंद्र मोधी की प्राइट्मिक्ता हैं बी अच्यू की छात्रा को नगन करने वाले के लिए हात रच की बेटी को के सव को ठिकाने लगाने वालों के लिए मनिपूर की सेना के सुवेदार की पतनी और एक यूती को नगन करके पर उनका नंगी प्रेट करने वालों के खिलाप नहीं है मनिपूर आज भी जल्ला है मनिपूर के आज भी वह सित्री है तीन मैं से लेकर आज तक नरेंद्र मोधी की प्राइट्मिक्ताओं को ध्यान में रखते हुए दावे से मैं कह सकता हूँ चछतिसगर्ड उनमें इनको तीन सिते नहीं मिल रही है और 36 वहर्ण में तीन शिते नहीं मिल रही है और नरेंद्रमोध्य पहले आदिवासी महलाओं को नंग्या प्रेड करके घुमा होगे यह आदिवासियों को मंजूर नहीं है इसलिए नरेंद्रमोदी का जो बड़े भीमकाई होलिंग थे मद्यापरदेश में सब उखाड के फैंक रहे लोग और एक इस्टीकर के रूप में तब्दील कर दिया गया है नरेंद्रमोदी मद्यापरदेश में कमालास से हार रहें 36 गड़ में भूपेश बखिल मैं कहना चाहता हूँ इडी की प्रात्मित है देखो 2020 से इडी का क्या कर रहा है इडी जाच कर रहा था महाद्यवैप की लेकिन क्या धूंड का निकाला धूंड के यह निकाला कि 2 डेमेश कंट्रोल करनी के लिए एक फरजी वीडियो बनाया गया क्या बनाया गया कि भूपेश बगेल ने 508 करोड रुपे लिए यह इडी की प्रात्मिकता है मैं एक बात कहना चाहता हूं जिस तरीके से राजस्तान में 15 लाग की रिस्पत के साथ 2 अधिकारी ग्रपतार ह हुए हमारे देश के सुप्रीम कोट के मुख्याजिक तो स्वत्ता संग्याल देना चाहिए और जितने मामले रिष्टर हैं और उनकी युजाज करने वाले सब को सबका नार्को टेस्ट होना चाहिए यह इडी के अधिकारी कम और यह गुंडे हैं कलेक्सन अजेंट हैं नर यह काम होना चाहिए था और उसके एंपर पर्तीबंद लगा ठीट कभ लगाया पर्तीबंद्द्न जिए इस पर्तीबंद को लगाने की बात कि۲ाने की इसको बात की है भूबेस्भगेल ने उसके बात पर्तिबंद लगाया यह employees जान चुका है मोदी की प्राथमीकता हैं आंडिया को और मोहदी को घर बिठाने की और दिप्रक्स को लाने की तहें हमारी सुत जी India तो यह उन्हें ने बताए कि इन्होंने काफी बहुत कुछ बताया है तो आप इसमें क्या कहेंगे आप इससे कितना सहमत हो है में जरूर बताएगा और देखते रहें जनेत अवाज